सवा लाख से एक लड़ाऊं, चिड़ियन ते मैं बाज दौड़ाऊं, तबे guru gobind singh नाम कहाऊं। दोस्तों, ये बात हमने कई बार सुनी है। वेल, guru gobind singh जो सिखों के 10वें guru बने, जब वो sikh religion के guru बने तो उस दौरान इंडिया पर राज कर रहे थे मुगल एम्परर aurangjeb. और aurangjeb का ये मानना था कि वो चाहते हैं कि इंडिया के सभी लोग अपने रिलीजन को कन्वर्ट कर लें और islam को अपना लें। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में उन्होंने एक ही मुसीबत को पाया। उन्हें ऐसा लगता था कि इस पूरे प्रोसेस में जो लोग मुसीबत खड़ी कर सकते हैं, जो लोग अड़चन पैदा कर सकते हैं, वो हैं सिख, क्योंकि सिख इस चीज़ के लिए कभी नहीं मानेंगे और उनसे ये लड़ाई आसान नहीं होगी। जिसकी वजह से सिखों के बीच और मुगलों के बीच कई सारे युद्ध हुए, कई सारे बैटल्स लड़े गए। guru gobind singh ने जो लास्ट battle mughal empire के अगेंस्ट लड़ा वो था muktsar का battle जो हुआ 1705 में। और इसी battle के दौरान guru gobind singh ने अपने चारों बेटों को खो दिया। दरअसल उनके चार बेटे थे, जो उनके सबसे दो बड़े बेटे थे अजीत और जुझार, जो कि सिर्फ और सिर्फ 18 और 14 वर्ष की आयु के थे, उन्होंने अपनी जान गंवा दी जब मुगलों के साथ ये युद्ध हुआ। उसके बाद जो उनके दो छोटे बेटे थे जिनका नाम था जोरावर और फतेह, जिनकी उम्र थी सिर्फ और सिर्फ 9 और 6 वर्ष की, वो अपनी दादी के साथ सिखों के पूरे के पूरे एक ग्रुप से अलग हो गए। अलग होने के बाद इवेंचुअली उन्हें मुगलों ने कैप्चर कर लिया और कैप्चर करने के बाद जब wazir khan ने उन्हें पकड़ा तो wazir khan ने देखा कि अब यहाँ पर इन्हें तोड़ना है और इन्हें तोड़ने पर guru gobind singh भी टूट जाएंगे। ऐसे में wazir khan ने उन दोनों बच्चों को अपने पास बुलाया और उनसे कहा कि वो उनकी जान को बख्श देंगे अगर वो islam को कबूल कर लें। लेकिन वो दोनों ठहरे guru gobind singh के पुत्र, उन्होंने ऐसा नहीं माना, उन्होंने साफ इनकार कर दिया। और wazir khan जो कि उस टाइम पर गवर्नर थे स्टेट के, उन्होंने क्लियर कट ये ऑर्डर्स दे दिए कि अब इन दोनों बच्चों को जिंदा ही दीवार में चुनवा दिया जाए। उन्होंने ये ऑर्डर्स दिए कि इन दोनों को खड़ा कर कर इनके आसपास एक ब्रिक वॉल क्रिएट की जाए जिससे ये दोनों बच्चे बीच में ही दबकर मर जाएं। और ऐसा ही हुआ। उन दोनों को बीच में खड़ा कर कर बाद में जब उस दीवार को उनके आसपास खड़ा किया गया तो धीरे-धीरे वो दोनों बच्चे बेहोश हुए और लास्ट में shaheed हो गए। वेल दोस्तों, इसी सारे रीज़न की वजह से ये डिसाइड किया गया कि 26 December को हर साल मनाया जाएगा veer bal diwas, और ये याद करता है कि पूरी की पूरी इनकी शहीदी को, जो guru gobind singh के चारों बेटे थे उनकी शहीदी को याद करके ये दिन मनाया जाता है। और इस दिन, ये दिन इतना बड़ा है कि सभी सिख लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। वो बहुत अच्छे से इस दिन की महत्वता को समझते हैं, वो ये समझते हैं कि ये शहीदी कितनी बड़ी थी, कैसे सिखों ने अपने रिलीजन को बनाए रखने के लिए ये शहीदी दी बच्चों ने। और इसीलिए इस दिन गुरुद्वारे में बहुत बड़े-बड़े प्रेयर्स होते हैं, लंगर ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं और हर सिख बहुत ही अच्छे से इन बच्चों को याद करता है, उन्हें शहीदी देता है। तो दोस्तों इसी के साथ हम समझ चुके हैं guru gobind singh के चार पुत्रों के बारे में, उनकी कहानी के बारे में, उनकी शहीदी के बारे में। कहीं ना कहीं दिल दुखता है, लेकिन ये भी हम समझते हैं कि ये कितने प्राउड की बात है कि अपने रिलीजन को बचाए रखने के लिए छोटे से बच्चे तक नहीं चूके। दोस्तों ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में। इसी के साथ हमने आज बहुत अच्छे से इसके बारे में समझ लिया है। अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, डिस्कस करेंगे एक बहुत अमेजिंग और fact. So I will see you there. Thank you for watching. I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solutions, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.